यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभ्युत्थान अधर्मस्य तदात्मनां सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवानि युगे युगे।
नमस्कार, मैं नीलाक्ष Lokbaat में आपका स्वागत करता हूं। आज हिंदू धर्म के सबसे पवित्र ग्रंथ गीता की जयंती है। आइए जानते हैं श्रीमद् भगवद गीता के बारे में।
हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि पर हिंदू धर्म के सबसे पवित्र ग्रंथ गीता की जयंती मनाई जाती है। पूरे विश्व में यही एक ग्रंथ है जिसकी जयंती मनाई जाती है। ब्रह्मपुराण के अनुसार द्वापर युग में मार्गशीर्ष शुक्ल की एकादशी को श्री कृष्ण ने इसी दिन गीता का उपदेश दिया था। गीता का उपदेश मोह का क्षय करने के लिए है, इसलिए एकादशी को मोक्षदा भी कहा गया है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अपने मित्र अर्जुन के मन में महाभारत के युद्ध के दौरान पैदा होने वाले भ्रम को दूर करते हुए जीवन को सुखी और सफल बनाने के लिए उपदेश दिए थे। धर्म और कर्म के महत्व को बताते हुए भगवान श्री कृष्ण ने इन उपदेशों को गीता में संग्रहित किया गया है। महाभारत युद्ध के दौरान भगवान श्री कृष्ण ने जो उपदेश अर्जुन के मन में धर्म और कर्म को लेकर पैदा हुई दुविधा को दूर किया था, वही आज मनुष्य के तमाम समस्याओं के समाधान और सफल जीवन जीने की कला के रूप में गीता के उपदेशों में समाहित हैं। गीता जयंती के पर्व पर हिंदू धर्म के महाग्रंथ गीता, भगवान श्री कृष्ण और वेद व्यास जी की पूजन किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि दुनिया में किसी भी पवित्र ग्रंथ का जन्मदिन नहीं मनाया जाता, लेकिन श्रीमद् भागवत गीता की जयंती मनाई जाती है। इसके पीछे का कारण है कि अन्य ग्रंथ इंसानों द्वारा संकलित किए गए हैं, लेकिन गीता का जन्म स्वयं भगवान श्री कृष्ण के मुख से हुआ है। कुरुक्षेत्र में अर्जुन को श्री कृष्ण ने ज्ञान दिया था। कृष्ण जी ने उन्हें सही और गलत का अंतर भी बताया था। कृष्ण जी चाहते थे कि वो सही फैसला ले पाएं और जीवन का सदुपयोग कर पाएं। जीवन जीने की अद्भुत कला गीता में वर्णित श्लोक में सिखाई गई है। हर परिस्थिति में धैर्य से काम लेना चाहिए, यह गीता में ही सिखाया गया है। किस तरह हर परिस्थिति में धैर्य से काम लेना चाहिए, यह भी गीता में बताया गया है। इसी के चलते आज भी हजार वर्षों से गीता जयंती प्रासंगिक है। इसी के जरिए श्री कृष्ण द्वारा कही गई गीता लोगों को अच्छे बुरे कर्मों का फर्क समझाती है। यह प्रश्न होता है कि श्री गीता जयंती मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी को ही क्यों मनाई जाती है? इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के प्रति गीता का उपदेश दिया था। इसका क्या प्रमाण है? इसके लिए हमें महाभारत के युद्धारंभ एवं पितामह भीष्म के परलोक गमन के काल पर दृष्टिपात करना आवश्यक है।
महाभारत भीष्म पर्व के अध्याय दो में लिखा है कि कार्तिक की पूर्णिमा के चंद्रमा को देखकर श्री वेदव्यास जी ने धृतराष्ट्र से कहा कि निकट भविष्य में बड़ा भयंकर युद्ध होने वाला है, क्योंकि चंद्रमा का रूप अग्नि के समान लाल, कांतिहीन और अलक्ष्य दिखाई पड़ता है। महाभारत अनुशासन पर्व के श्लोकों में वर्णन आता है कि भीष्म जी ने माघ शुक्ल अष्टमी के दिन अपने शरीर का परित्याग किया था। श्री भीष्म जी बहुत दिनों तक शरशैया पर पड़े रहे। इस हिसाब से माघ शुक्ल पक्ष या पौष शुक्ल पक्ष में तो गीता जयंती हो ही नहीं सकती, प्रत्युत मार्गशीर्ष में ही हो सकती है। और महाभारत द्रोण पर्व में वर्णन है कि चौदहवें दिन की रात्रि में जो संग्राम हुआ था, उस समय घोर अंधकार था। प्रज्वलित दीपों, मशालों के प्रकाश में ही वह युद्ध हुआ। वहाँ अंधेरे में अपने पराये का ज्ञान न रहने से लोग अपने पक्ष के वीरों का भी संहार करने लगे थे। तब अर्जुन ने युद्ध बंद करके विश्राम करने की आज्ञा दे दी। इस प्रकार की अंधकारमयी रात्रि कृष्ण पक्ष में ही रहती है। इस हिसाब से गीता के प्राकट्य का समय कृष्ण पक्ष नहीं हो सकता, क्योंकि गीता युद्ध आरंभ के पहले कही गई थी और उक्त चौदहवें दिन की रात्रि के युद्ध के समय से तेरह दिन घटाने पर शुक्ल पक्ष ही सिद्ध होता है। यदि कहें कि एकादशी एक दिन ही गीता कही गई, इसका क्या प्रमाण है, तो इसका उत्तर यह है कि उक्त चौदहवें दिन की रात्रि में आधी रात के पश्चात चंद्रमा के उदय होने पर पुनः युद्ध आरंभ हुआ था। वहाँ का चंद्रमा का वर्णन कृष्ण पक्ष की नवमी जैसा है, क्योंकि अर्धरात्रि के बाद चंद्रोदय अष्टमी के पूर्व हो नहीं सकता। अतः उस युद्ध की रात्रि को पौष कृष्ण पक्ष की नवमी माने तो उसे तेरह दिन घटाने पर मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी ही ठहरती है। इसके सिवा एकादशी का दिन पर्वकाल है और मार्गशीर्ष का महीना सबसे उत्तम माना गया है। नैनम छिद्रन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः।